मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट करें। Hi everyone, welcome to my channel Sahoo Textile Academy. आज हम एक नया टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं और वो जो मैटर है बिल्कुल ऊल से आ, मतलब रिलेटेड मैटर है, इसमें कोई cotton वगैरह का नहीं है। और एक नया टाइप का ऊल का बारे में आपको बताऊंगा जो अपना पूरा वर्ल्ड में सबसे कॉस्टली है। और वो देखिए, ये आपको बता दूं एक बार, ये एक जानवर है जिसको अपन कैमलिड्स से बोलते हैं। कैमलिड्स मतलब ये होता है जिसका शरीर में बाल रहता है, जैसे गोट है, सीप है। और ये भिकुना एक है प्राणी है, एक एनिमल है जो कि देखिए उसका ये जो ग्रीन कलर का मैंने एरिया मार्क किया ना, ग्रीन कलर का, उतना एरिया में गोल्डन ब्राउन कलर का ऊल बनता है। और वो बाकी जो सफ़ेद कलर लगा रखा, सफ़ेद कलर जो है, सफ़ेद कलर का ऊन बनता है, वो सब स्टैंडर्ड क्वालिटी का है, इतना सॉफ्ट नहीं है, वो हार्ड रहता है, वो मोटा मोटा रहता है, इसलिए वो निकालते नहीं। ये वाला पोर्शन जो ग्रीन कलर वाला गोल्डन ब्राउन कलर का जो रहेगा कलर, वही काम में आता है। और ये ऊल होता है जो दुनिया में सबसे महंगा ऊल में गिना जाता है। इसका कॉस्ट जो होता है बिल्कुल सोने का बराबर कॉस्ट होता है। एक टाइम था इसका कॉस्ट सोने से भी ज़्यादा महंगा था, लोग बोलते हैं। और वो इसके बारे में देखिए, आपको जस्ट बता देता हूँ मैं। Found in South America, South America में ये प्राणी मिलते हैं। और वो ये मतलब जैसे बकरी और हिरण का जैसे मिश्रण है, ऐसा ही जैसे दिखता है, मतलब थोड़ा ज़्यादा हाइट का है, बकरी से बड़ा है और हिरण जैसा रहता है इसमें, लेकिन ये कान है, सींग नहीं रहता है इसमें, ठीक है। और इस पे देखो मेनली इन पेरू, चिली और बोलिविया। तो अपना जो साउथ अमेरिका का जो ऊपर हिस्सा के एरिया है, साइड वाला एरिया है, जहाँ पे ज़्यादा माउंटेन है, वही माउंटेन एरिया में मिलता है। वो देखो पेरू, चिली और बोलिविया, तीन कंट्री में मिलता है और पूरा पूरा साउथ अमेरिका में ही है, ठीक है। और famous for softness and lightness, natural colour. इसका जो ऊन है इतना बारीक है, इतना पतला है, वो इतना सॉफ्ट है बहुत बढ़िया उसका मतलब फीलिंग रहता है, सॉफ्टनेस भी रहता है, वो नेचुरल कलर। ये जो कलर है ना, बताया था आपको गोल्डन ब्राउन कलर, वो वही कलर रहता है, वो डाई नहीं होता। सबसे बड़ी खासियत ये डाई नहीं होता। वो पुराना ज़माने में क्या करते थे, ये जो भिकुना को ऐसे ही कोई भी मार देता था, उसका ऊन लेके बेच देता था। तो अभी क्या हुआ, पेरू का गवर्नमेंट है, ये सब इन ये जो देश का बता रहा हूँ ना, ये तीनों देश का गवर्नमेंट में क्या किया, इसका शिकार के लिए पाबंदी लगा दिया। तो इसको एक जंगल में सुरक्षित एरिया में दे दिया गया और रख दिया गया। और इनका जब मतलब शरीर में ऊन बढ़ जाता है बढ़ जाता है तो इसको वो लोग निकाल के उस पर टैग लगा देते हैं कि इतना तारीख में ये फलाना नंबर विकुना का ऊन निकाला गया। फिर इसको तीन तीन साल में रिपीट करते रहते हैं। ये सिस्टम है। आज के ज़माने में इसको और भी आम आदमी जैसे शिकारी लोग मार देते थे, अब नहीं मार पाते। और उस पर देखिए, ये तो मतलब क्वालिटी के बारे में मालूम पड़ गया। Most expensive wool in the world, world का सबसे एक्सपेंसिव। आप चाहे मेरिनो वूल बोलो, ऑस्ट्रेलियन वूल बोलो, कश्मीरी वूल बोलो, कोई भी चीज़ है उसे कई गुना महंगा रहता है। और ये जो इसके इसमें जो मटेरियल बनता है ना, जो जैकेट वगैरह, स्वेटर या शाल वगैरह बनता है, इसका जो खरीदने की जो औकात है आम आदमी को नहीं रहता। वो राजा महाराजा लोग इसको पहनते हैं, वो मतलब रॉयल फैमिली के लिए ये रिजर्व रहता है, दूसरा लोग इसको यूज नहीं कर पाते, बहुत कष्ट रहता है। Colour of wool golden brown बताया था आपको, गोल्डन ब्राउन कलर का रहेगा। फाउंड इन अंडेस माउंटेन, ये जो देश बताया ना, इसमें जो माउंटेन है अंडेस माउंटेन, वहाँ पे मिलता है, इसीलिए इसको अंडेस का सोना बोलते हैं, अंडेस माउंटेन का सोना बोलते हैं उनको। उसके बाद देखिए प्रोडक्शन कैपेसिटी, इसका जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है एक साल में एक पाउंड मतलब ऊन मिलेगा एक जानवर से, एक भिकुना से एक पाउंड मतलब 500 ग्राम के लगभग, 500 ग्राम करीब आपको मिलेगा एक साल में। तो वो 500 ग्राम जो मिलेगा वो भी बहुत कॉस्टली रहता है, इसलिए उसमें प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं रहता है। जैसे आपकी मेरिनो वूल है या ऑस्ट्रेलियन वूल है या जो कश्मीरी है, उसमें क्या एक बार साफ कर दो एक सीप को या गोट को, बहुत सारे मिल जाता है उन, इसमें ऐसा प्रोडक्शन नहीं रहता, कम निकलता है।
This wool fibre can not dyed और केमिकली नॉट ट्रीटेड. तो ये जो फाइबर है ना केमिकली आप ट्रीटमेंट कर सकते हो ना डाई कर सकते हो, वही नेचुरल कलर रहेगा, गोल्डन ब्राउन कलर का ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए इसका और एक खासियत है, it is kept in jungle by government only. आपको बताया था गवर्नमेंट इसको पूरा जिम्मेदारी लेता है पालने की और उनको पूरा सुरक्षा देता है, तब जाके वो जंगल में रहते हैं। किसी आदमी कोई पाल के रखा इसको निकाल के बिजनेस करता है ऐसा नहीं मिलेगा उसमें। और अप्रोक्सीमेटली आज की डेट में तीन लाख पचास हज़ार विकुना है, ये तीनों कंट्री में तीन लाख पचास हज़ार विकुना है, लेकिन उसमें छोटे बच्चे और बुढ़े जो है इनको गिनती नहीं किया हुआ, मतलब एडल्ट विकुना जो है तीन लाख पचास हज़ार का करीब संख्या में है। अभी वो जो संख्या बढ़ रहा है, अभी घट नहीं रहा, जब से गवर्नमेंट स्टेप लिया तब से बढ़ रहा है। Once in three year shearing done and tagged the date free to move in jungle. वो तीन साल के बाद विकुना को पकड़ के लाते हैं, इसको शेयरिंग कर लेते हैं, मतलब उसका ऊन निकाल देते हैं, उस पर टैग लगा देते हैं vicuna number A date A, और इस तारीख में अपन इसको क्लीन करके छोड़ दिए जंगल में। वो टैग उसको पढ़ के फिर दोबारा जब लेंगे तीन साल हो जाएगा तब लेके फिर इसका ऊन निकालेंगे। ये बहुत अच्छा सिस्टम है, गवर्नमेंट इतना चीज़ देखता है तो। It is very warm and ins insulating, ये बहुत गर्म भी रहता है और इंसुलेटर जैसा काम करता है। विकुना लाइफ पंद्रह से बीस ईयर, एक विकुना जो होता है उसका लाइफ होता है पंद्रह से बीस साल का। वो मतलब ज़्यादा उम्र तो नहीं है, लेकिन बकरी और वो भेड़ जैसा ऐसा ही उनका भी उम्र है, पंद्रह से बीस साल तक ज़िंदा रहते हैं। कॉस्ट ऑफ फाइबर फोर से सिक्स हंड्रेड यूएस डॉलर देखो पर केजी, ये बहुत महंगा है। जैसे अपन कभी cotton खरीदने जाते हैं तो दो डॉलर में अपना बढ़िया cotton आ जाता है, लेकिन दो की जगह छः सौ डॉलर, आप देख लीजिए कितना फ़र्क है। तो छः सौ डॉलर में ये आता है एक के जी फाइबर। और ये भी एस्टिमेट क्या हुआ देखा गया, अगर एक बढ़िया जैकेट बनाने जाओ तो बीस हज़ार डॉलर न करीबन सोलह सत्रह लाख का आपकी खर्चा लगेगा एक जैकेट बनाने में। उसमें उसको तो हम जैसा आदमी, आम आदमी इसको अफोर्ड नहीं कर सकता। इसीलिए मैं बोल रहा था ये जो मटेरियल है सिर्फ राजा महाराजा शाही खानदान के लोग इसको पहन सकते हैं।
उसके बाद देखिए लेंथ ऑफ फाइबर 20 से 40 एम एम, ये वेरी करता है, 20 से 40 एम एम का लेंथ रहता है। ये स्टेपल फाइबर तो है नहीं, चौवालीस एम एम बोल दो, अड़तीस बोल दो, उतना ही आएगा। वो कोई कोई 20 एम एम का निकलेगा, कोई 30 निकलेगा, कोई 40, मैक्सिमम 40 एम एम का निकलेगा। और फाइननेस, फाइननेस के बारे में देखो 12 माइक्रोन का है, जो मतलब इतना पतला है, जो जनरल ऊन जो होता है उससे 7 गुना कम है, मतलब पतला है, 7 गुना पतला है फाइबर। इन फाइनर ध्यान 7 गुना फाइनर ध्यान रेगुलर वूल। तो ये जो ऊन है बहुत इंटरेस्टिंग है और अपना भी कभी मौका नहीं मिला इसको देखने के, लेकिन आप लोग इसको पढ़ के आप जनरल नॉलेज के लिए ये के लिए आप रख सकते हो। और इसका जो देखो आप बोलोगे ये मटेरियल मिलता है कहाँ, एक रहता है पेरू में कूना फाइबर, एक कूना करके है, वही एक कंपनी है जो vicuna wool का सप्लायर है वर्ल्ड वाइड, मतलब वही अपनी गारमेंट बनाता है, वही बेचता है। तो बाकी ऐसे आपको हर जगह इसका मटेरियल नहीं मिलेगा, वो कोई बहुत मतलब रईस आदमी होगा वो खरीद सकता है, रईस आदमी होगा। तो आज का ये vicuna wool का टॉपिक मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। Thank you.